बिहार के छात्रगण कृपया ध्यान देंगे। बिहार सचिवालय सहायक भर्ती को लेकर एक आवश्यक सूचना दी गई है। ये आपके Official Website पे देखने को मिल जाएगी। प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित रिजल्ट को लेकर यहाँ पर बातें रखी गई हैं। चलिए मैं आपको इस नोटिफिकेशन से अवगत कराता हूँ। ये जो नोटिफिकेशन है 10 अप्रैल को अपडेट किया गया है। Official Website पे ये आपको देखने को मिल जाएगी। विज्ञापन संख्या एक 2022 यानी कि सचिवालय सहायक की जो वैकेंसी आई थी दोस्तों, उस वैकेंसी की बात की जा रही है। जी हाँ, जो कि बाईस सौ सतासी पदों की टोटल ये वैकेंसी थी। तृतीय स्नातक जो स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की प्रारंभिक परीक्षा की अगर हम बात करें तो तेईस बारह को दो पालियों में तथा चौबीस बारह को एक पाली में आयोजित की गई है। आयोग की आवश्यक सूचना के ज्ञापन संख्या के अनुसार छब्बीस बारह के द्वारा और तेईस बारह को आयोजित प्रथम चरण का परीक्षा लिया गया सुबह दस से और दोपहर सवा बारह बजे तक। इस परीक्षा को रद्द करने का निर्णय लिया गया। प्रथम चरण की रद्द परीक्षा का पुनः आयोजन जो है पाँच मार्च को फिर किया गया। एक परीक्षा यहाँ पे रद्द किया गया था जिसका एग्जाम फिर से री एग्जाम लिया गया पाँच मार्च को। अब यहाँ पे एक ऑफिशियल अपडेट ये दिया जा रहा है, आप लोग को सावधानी बरतने को कहा जा रहा है। आयोग जो है यहाँ पे सतर्कता बरतने को और चेतावनी दे रहा है। यहाँ पे कह रहा है कि उक्त परीक्षा से संबंधित कतिपय अभ्यर्थियों जो है अभ्यर्थियों की आड़ में असामाजिक तत्वों द्वारा परीक्षा फल शीघ्र प्रकाशित करने के निमित्त यानी कि 12 अप्रैल को आयोग कार्यालय के समक्ष घेराव, धरना या आंदोलन करने की सूचना दी गई है। ऐसा अपडेट आया है और आयोग जो है यहाँ पर पहले ही इस नोटिफिकेशन को आप लोगों को देकर थोड़ा सा डराना भी चाहता है। बिल्कुल सही बात है यहाँ पे, क्योंकि अभी कोई उपद्रव ना हो इसको लेकर यहाँ पर इस चीज़ को, क्योंकि अभी बिहार के कई एक जिलों में उपद्रव हुए हैं ऐसे, इसको लेकर यहाँ पर अभ्यर्थी जो है, अभ्यर्थियों की आड़ में असामाजिक तत्वों को बोला जा रहा है ये परीक्षा फल शीघ्र प्रकाशित करने के निमित्त दिनांक 12 अप्रैल को आयोग के कार्यालय के समक्ष जो है वो घेराव या धरना या आंदोलन करने की सूचना दी गई है उनको। उल्लेखनीय है कि तीनों चरणों की परीक्षा के उपरांत परीक्षा फल तैयार करने के संबंधी गोपनीय कार्य तेजी से कार्य किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि देखिए ये एग्जाम अभी समाप्त हुआ है, पाँच मार्च को ये कंप्लीट एग्जाम हुआ है, ठीक है। ये दो परीक्षाएं जो है स्थगित नहीं हुई थी, लेकिन इनमें से एक परीक्षा स्थगित हुई थी जो कि आपको पाँच मार्च को फिर से एग्जाम लिया गया, यानी कि अभी आ, एक महीना कम बीत चुका है पूरा कंप्लीटली इस एग्जाम को भी खत्म हुए। और इसके ऊपर तेजी से कार्य हो रहा है क्योंकि नौ लाख अभ्यर्थियों का यहाँ पे कॉपी चेक होना है और नौ लाख अभ्यर्थियों में से अगर हम बात करें तो पाँच लाख अभ्यर्थियों ने लगभग एग्जाम दिए हैं, पाँच से छः लाख अभ्यर्थियों ने एग्जाम दिए हैं, जो कि उनकी परीक्षा कॉपी जो है वो चेक होनी है, जिसमें समय अभी लग सकता है, यानी कि विलंबता हो सकती है, ऐसा आयोग कह रहा है। लेकिन कितना देर कीजिएगा, क्योंकि नई वैकेंसी का भी नया अपडेट नहीं दिया जा रहा है। Bihar ssc सीएचएसएल की बात कर ले तो लगातार आठ साल के बाद एक एग्जाम का रिजल्ट दिया गया, लेकिन उसके बाद भी अभी भी जो रिक्त पद हैं उन रिक्त पदों पर बहाली की बातें भी नहीं की जा रही है। दस हज़ार के आसपास जो है बहाली है सीएचएसएल के लेवल की, यानी कि ट्वेल्थ लेवल की, इसकी बात भी नहीं की जा रही है। अगर ये अभ्यर्थी ये अभ्यर्थी जिसको असामाजिक तत्व यहाँ पे बोला जा रहा है, इनको यहाँ पे अगर ये परीक्षा की अपना रिजल्ट को लेकर बात कर रहे हैं, आयोग नहीं सुन रहा है, तो जाहिर सी बात है वो घेराव या धरना प्रदर्शन या आंदोलन करेंगे, क्योंकि उनको रिजल्ट चाहिए। क्योंकि ये पिछली परीक्षाओं की तरह Bihar ssc जो आयोग है वो खुद बदनाम है अपने रिजल्ट को लेकर कि ये आठ आठ साल के बाद रिजल्ट दे रहे हैं, ठीक है। तो और परीक्षा भी जो ले रहे हैं, परीक्षा भी यहाँ पे छः छः साल के बाद वैकेंसी निकाली जा रही है। इसी चीज़ को लेकर अभ्यर्थी डरे हुए हैं, जिसको लेकर ये घर धरना प्रदर्शन या आंदोलन करने की बातें हो रही हैं। लेकिन आयोग पहले से ही आपको यहाँ पे सावधानी बरतने को कह रहा है कि इसी बीच में असामाजिक तत्व आपके परीक्षा फल शीघ्र प्रकाशित करने को लेकर भी शामिल होंगे उस आंदोलन में, जिससे कि आपको सतर्कता बरतनी है। ये तीन चरणों की परीक्षा है। उपरांत परीक्षा फल को तैयार करने को लेकर यहाँ पे गोपनीय कार्य तेजी से किए जा रहे हैं, जिसके बारे में आयोग बताना नहीं चाह रहा है कि कैसे क्या कब रिजल्ट होगा, लेकिन ये गोपनीय तरीके से बहुत तेजी से कार्य हो रहा है कि इसका रिजल्ट जल्दी हम लोग प्रकाशित कर सकेंगे। एवं प्रयास है कि निकट भविष्य में शीघ्र परीक्षा फल प्रकाशित भी किया जाएगा। अभ्यर्थी को सूचित किया जाता है कि वो असामाजिक तत्वों के बहकावे में नहीं है, क्योंकि आयोग अपने कार्य के प्रति सचेत और संवेदनशील है। देखिए, जाहिर सी बात है, अभ्यर्थी डरे हुए हैं आपके पुराने रवैये को लेकर। आयोग जो है लगातार कोई भी वैकेंसी का रिजल्ट आठ साल लगा दे रहा है देने में। अभ्यर्थी को डर है कि कहीं ये बड़ी वैकेंसी है, बाईस सौ से ज़्यादा पदों की वैकेंसी है, इस वैकेंसी को भी कहीं भुनाया ना जाए अगले इलेक्शन को लेकर, या फिर हो सकता है कि अगले और इलेक्शंस को लेकर, यानी कि ये भी बहाली का जो रिजल्ट है ऐसा ना हो कि तीन महीने के अंदर रिजल्ट आना हो और ये तीन साल फिर से लग जाए, या चार साल लग जाए, या आठ साल लग जाए। ये डर सता रहा है अभ्यर्थियों को, इसलिए इस चीज़ को लेकर ये आंदोलन या घेराव या फिर धरना प्रदर्शन करने की बातें कही गई हैं। और आयोग इसको असामाजिक तत्वों के साथ जोड़कर ये पूरे अभ्यर्थी को यहाँ पर किन दरकिनार कर रहा है। आ, मेरा इस वीडियो के बनाने का मकसद सिर्फ एक ही है, आयोग से हम लोग कहना चाहते हैं कि आप लोग शीघ्र रिजल्ट दीजिए। ये बातें लिखकर कि डराइए नहीं कि छात्र वहाँ पहुँचेंगे नहीं धरना प्रदर्शन में। भाई जो लोकतंत्र है, लोकतंत्र हमारा यही कहता है कि हम अपनी मांग रख सकते हैं, धरना कर सकते हैं, वो एक लोकतांत्रिक तरीके से होगा। और वो प्रदर्शन में अगर कोई भी असामाजिक तत्व आते हैं तो उसके लिए आपको प्रोटेक्ट करना चाहिए। पुलिस फोर्स है बिहार सरकार का, उनको प्रोटेक्ट करना चाहिए उनको, ताकि ऐसी घटनाएं ना हो सके। चलिए, ये तो बातें यहाँ पे आयोग ने अपनी रख दी है सामने।
अब छात्र यहाँ पे जो भी हैं वो इंतज़ार ही कर सकते हैं, उनके पास दूसरा कोई विकल्प है नहीं। अपनी बातों को रखकर यहाँ पे आयोग के सामने जा सकते हैं। उनकी बातें अगर आयोग नहीं सुनेगा तो ज़रूर धरना प्रदर्शन या आंदोलन कीजिए या प्रोटेस्ट कीजिए, लेकिन एक लोकतांत्रिक तरीके से कीजिए जिससे कि किसी का भी नुकसान ना हो। ये अपडेट आपका आज 10 अप्रैल का दिया गया है Bihar ssc के Official Website पे। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आगे की भी अपडेट देखने के लिए Official Website पे ज़रूर बने रहिए। हमारी ये जो अपडेट है हम आप तक पहुंचाने का प्रयास किए हैं। प्लीज़ शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के ग्रुप में भी। जो भी छात्र यहाँ पे Official Website पे आके देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट नोटिस है regarding the attendant the special in the complain of the Patna high court को लेकर यहाँ से अपडेट, सॉरी माफ करेंगे, यहाँ पे uh, ये वैकेंसी संख्या एक दो हज़ार बाईस को लेकर यह अपडेट की गई है। ठीक है, तो यहाँ से आप जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं इस नोटिफिकेशन को, और यहाँ से आप इस पूरे नोटिफिकेशन को रीड आउट भी कर सकते हैं। यहाँ पे फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से जो भी हमने आपको अपडेट दिए हैं वही सारी चीज़ें यहाँ पे भी लिखी गई हैं। इसके अलावा कुछ भी यह अपडेट नहीं है इसके साथ अलावा। जो भी छात्र बिहार में परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, बिहार दरोगा या Bihar ssc या बीपीएससी को लेकर, आप हमारे चैनल YT Education पे भी जुड़ सकते हैं। वहाँ पे आपको लगातार क्लासेस दी जा रही हैं, वहाँ पे आपको लगातार मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं। हमारे Telegram चैनल पे भी जुड़ सकते हैं, तो आप अपना प्रैक्टिस अभी भी कर सकते हैं, तैयारी अपनी जारी रख सकते हैं हमारे साथ जुड़कर। जल्द ही जुड़े। आप लोगों के लिए बिहार एसआई का एक नया बैच भी शुरू किया जा रहा है, जो कि 15 मई को ये अपडेट मिले, मिल जाएगा आपको। इस बहाली की प्रक्रियाओं को लेकर जो भी अपडेट आएंगे सामने हम लोग आपके लिए लेकर आएंगे। और बिहार में अभी देखिए शिक्षक बहाली को लेकर भी आज मंजूरी मिल चुकी है, तो जल्दी आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। 15 मई से ये बैच स्टार्ट हो रहा है, आप लोग भी जुड़िए। जहाँ पे हम लोग सामान्य ज्ञान में क्राउन पब्लिकेशन और दृष्टि पब्लिकेशन का बुक जीके के लिए रखेंगे। जीएस में यहाँ पे आपको घटना चक्र और करंट अफेयर के लिए स्पीडी और लूसेंट जो है ऑब्जेक्टिव ये आपका रहेगा। ये पांच पुस्तकों के जरिए आपकी परीक्षाओं की तैयारी डे बाय डे करेंगे हम लोग, पेज बाय पेज करेंगे, टॉपिक बाय टॉपिक, जो कि सिलेबस के अनुसार यहाँ पे चलाया जाएगा। तो जल्दी जुड़ें आप हमारे साथ, यहाँ इस नंबर दिए गए नंबर पे पे करें और स्क्रीनशॉट सेम नंबर पे व्हाट्सअप करें, आपको यहाँ पे जोड़ दिया जाएगा आपके ग्रुप में भी। जय हिंद दोस्तों, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।